Hello welcome back to the channel. So आज अपन जिस गाड़ी का रिव्यू करने वाले हैं ना, अगर इस गाड़ी को मैं ऐसी लोकेशन पे लेके ना आऊँ तो इस गाड़ी को लेने का ही कोई मतलब नहीं है। कौन सी गाड़ी के बारे में बात कर रहे हैं? We are talking about the Mahindra Scorpio N. Finally यार अपने चैनल पे ये गाड़ी आ चुकी है और बहुत दिनों बाद आई है। So apart from all the hype, आज अपन बात करने वाले हैं कि क्या ये असली में स्कॉर्पियो है, बिकॉज स्कॉर्पियो का टैग पहनना इज़ नॉट दैट ईजी। बहुत सी चीज़ों पे आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा, बहुत सारे क्राइटेरिया पे आपको खड़ा होना पड़ेगा। तो उन सब चीज़ों के बारे में अपन बात करने वाले हैं। Also will talk about should you buy it, क्या क्लासिक इससे बेटर है, क्या इसको लेना चाहिए, जितने भी आपके क्वेश्चन है वो सब मैं आज आपको आंसर करने वाला हूँ। So let's start with the video. So start करते हैं वॉक राउंड से। सबसे पहले यार स्कॉर्पियो एन के प्राइस के बारे में बात कर लेते हैं। सो, इसका प्राइस स्टार्ट होता है from eleven lakh ninety nine thousand rupees ex showroom and goes till twenty three lakh ninety thousand rupees ex showroom. But according to me these prices are introductory because we all know Mahindra over the time prices increase करता जाता है। So I am not sure ये प्राइसेस कितने दिन तक रहने वाले हैं, बट अभी तो इतने हैं। बट इस प्राइस से यार आपको कोई मतलब नहीं होना चाहिए, बिकॉज अगर आपने इस गाड़ी को बुक किया है फिर तो ठीक है, बट अगर बुक नहीं किया है तो आपको तो मिलने नहीं वाली। अगर आपकी सेटिंग ना हो तो, अगर सेटिंग है फिर तो मैं नहीं कह सकता, बट अगर आपकी सेटिंग नहीं है तो जहाँ तक तो आपको ये गाड़ी नहीं मिलने वाली, बिकॉज वेटिंग बहुत खतरनाक है, बहुत खतरनाक इसकी बुकिंग हुई थी। So a lot of hype is around this car, बहुत हाइप है, तो एक बढ़िया बात भी है बिकॉज हाइप है तो अच्छी बात है यार। स्कॉर्पियो का नाम है, इंडियन ब्रांड है, तो उससे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब बात करते हैं इस गाड़ी के लुक्स के बारे में, हर चीज़ के बारे में, फीचर्स के बारे में। तो सबसे पहले आप फ्रंट से स्टार्ट करते हैं। फ्रंट में अगर आप देखो तो आपको ये एकदम बोल्ड सा लुक मिलता है, and according to me it's like an evolution of the old Scorpio. So अगर आप इसकी ग्रिल देखो तो आपको इसमें क्रोम स्लैट्स मिलते हैं, यहाँ पे न्यू महिंद्रा का लोगो मिल जाता है, फ्रंट में आपको कैमरा मिलता है because this is the top end variant. यहाँ पे अगर आप देखें तो आपको प्रोजेक्टर सेटअप मिलता है for the low beam, high beam के लिए आपको एलईडी सेटअप मिलता है। नीचे की तरफ आपको ये फॉग लैम्प्स मिल जाते हैं जो कि प्रोजेक्टर फॉग लैम्प्स हैं, एंड उसी के अराउंड आपको ये डीआरएल मिलता है। सो फ्रंट तो यार देखो चीज़ें तो आपको यहाँ पे सारी मिल रही हैं, बट अगर मैं लुक वाइज बात करूँ ना लुक मेरे को मतलब जितना पिक्चर्स में पसंद आ रहा था उतना मेरे को रियल लाइफ में उतना पसंद नहीं आ रहा है। रियल लाइफ में मेरे को मतलब थोड़ा सा लग रहा है कि यार थोड़ा और बेटर हो सकता था। ऐसा नहीं है कि कोई कमी है, बट थोड़ा और बेटर हो सकता था। That is what I feel. बाकी यार लुक तो यार देखो सब्जेक्टिव चीज़ है, आप लोग मेरे को कमेंट से बताइए आपको इसका लुक कैसा लग रहा है। बाकी अब बात करते हैं यार इसके इंजन्स के बारे में, बिकॉज यहाँ पे आपको इंजन ऑप्शंस ही मिलते हैं और उसी के साथ साथ इंजन सेम इंजन में भी अलग अलग पावर फिगर्स हैं, तो उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। सो अभी अपन ने इसका हुड ओपन किया है तो यहाँ पे इसकी हैजर्ड लाइट चालू हो गई है, तो आप यहाँ पे इसके डायनेमिक इंडिकेटर्स देख सकते हो जो कि यार बहुत बढ़िया लग रहे हैं। अब बात करते हैं इसके इंजन के बारे में। The hood is so damn heavy यार, मतलब इतना भारी हुड है। हाँ भैया लगा दो लगा दो यार, इसका hood is the heaviest I have lifted on any car. और क्लासिक में यार आपको हाइड्रोलिक स्ट्रट्स मिलते हैं, यहाँ पे पता नहीं क्यों हाइड्रोलिक स्ट्रट नहीं दिए, जबकि इस गाड़ी का तो प्राइस भी ज़्यादा है। यार इतना भारी हुड है नॉर्मल इंसान के लिए तो उठाने में दिक्कत हो जाएगी, मतलब मैं जिम में जाता हूँ तो ठीक है, बट अगर कोई एकदम नॉर्मल सा जिसके पास ज़्यादा ताकत ना हो वो तो नहीं उठा पाएगा। सो बहुत भारी हुड है। एंड अब बात करते हैं इस गाड़ी के इंजन के बारे में। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे मिलता है टू लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन जो कि प्रोड्यूस करता है 200 PS and 370 Nm का torque in manual and 380 Nm का टॉर्क इन ऑटोमेटिक। सो सबसे पहला इंजन आपके पास गया है। फिर आपके पास आता है 2.2 लीटर्स का डीजल इंजन जो कि लोअर ट्रिम में प्रोड्यूस करता है 132 PS and 300 Nm का टॉर्क, और यही इंजन फिर हायर ट्रिम से प्रोड्यूस करता है 172 PS and 370 Nm का टॉर्क इन मैनुअल और 400 Nm का टॉर्क इन ऑटोमेटिक। तो ये इंजन ऑप्शंस आपके यहाँ पे मिल जाते हैं। सो एक पेट्रोल है, एक डीजल है। डीजल में लोअर में कम पावर प्रोड्यूस करता है, हायर में ज़्यादा पावर प्रोड्यूस करता है, तो वो एक बढ़िया बात है। अभी बाकी इसको बंद नहीं कर रहा हूँ अभी मैं <laughs> बिकॉज अकेले में ऐसे नहीं होगा। अब बात करते हैं यार इसके साइड प्रोफाइल के बारे में। और साइड में आप देख सकते हो एकदम आपको एक बॉक्सी शेप मिलता है, हल्के से यहाँ पे कर्व्स मिलते हैं। स्टांस के मामले में तो बहुत बढ़िया लग रही है। सो दिस लुक्स गुड। अब आते हैं इसके अलॉयज की तरफ। सो अलॉयज भी यार थोड़े थोड़े डिफरेंट हैं, मतलब even if you go for the top end trim तो अलग अलग अलॉयज हैं। बाकी यहाँ पे अभी अपने पास एकदम ही टॉप एंड वेरिएंट है, तो यहाँ पे आपको 18 इंचेस के अलॉयज मिल रहे हैं। और प्रोफाइल के बारे में बात की जाए so it's 255 by sixty R eighteen. So 18 inches का आपको यहाँ पे अलॉयज मिल रहा है। यहाँ पे आप क्लैडिंग देख सकते हो। साइड स्टेप की आपको ज़रूरत पड़ेगी इस गाड़ी में, बिकॉज अभी मैं चढ़ूंगा ना तो आप देख लेना। यहाँ पे आपको टर्न सिग्नल्स मिल जाते हैं, बट कोई भी पडल अडल लैम्प्स नहीं है। ऊपर की तरफ आपको रूफ रेल्स मिलते हैं, यहाँ पे क्रोम मिल जाता है। यहाँ पे भी एक को क्रोम लाइन है जिसको स्कॉर्पियन की स्टिंग की तरह आप देख सकते हो। सो जैसा स्कॉर्पियन का स्टिंग होता है ना, वैसा यहाँ पे दिया गया है। अब आते हैं इसके रियल लुक की तरफ। मतलब यार पहली बार कोई गाड़ी मेरे से ऊंची लग रही है, मैं पहली बार देखो ऐसे ऐसे करके दिखा रहा हूँ। सो बहुत ऊंची गाड़ी है, बहुत बड़ी गाड़ी है। Literally the road presence is so damn good of this vehicle.
रियर में आपको, अब आप इसको वॉल्वो इंस्पायर्ड बोलो, एक्सएल सिक्स इंस्पायर्ड बोलो, जो इंस्पायर्ड बोलना है उससे बोल लो। बाकी ये आपकी टेल लाइट्स हैं, इसमें आपको यहाँ पे ये टर्न सिग्नल्स मिल जाते हैं। यहाँ पे स्कॉर्पियो एन का बैज है, यहाँ पे न्यू महिंद्रा का लोगो है, rear wiper washer, defogger, high mount stop lamp, यहाँ पे आपको शार्क फिन एंटेना मिल जाता है। यहाँ पे अपना फोर एक्सप्लोर का बैज है एंड आपको पीछे की तरफ कैमरा मिलता है विद रियर पार्किंग सेंसर्स। यहाँ पे नीचे की तरफ आपको ये स्पेयर व्हील मिल जाता है। So here we have the spare wheel. अब आते हैं यार इसके प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स की तरफ। सबसे पहले अगर आपको ये ओपन करना है ना, you need so much space कि नॉर्मल पार्किंग में, नॉर्मल एरियाज में इसको ओपन ही नहीं कर सकते हो आप। So you need a lot of space to open this. आपको समझ में आ ही रहा होगा। तो ये एक प्रैक्टिकलिटी हिंडर तो करता ही है। अब कंसिडरिंग ये पुरानी स्कॉर्पियो में अलग था, यहाँ पे अलग है, उसको हेरिटेज को रखने के लिए, बट हेरिटेज अगर रखना ही था तो यहाँ पे भी अपन को वो नॉर्मल वाली सीट देना था जैसी पुरानी स्कॉर्पियो में मिलती थी, बट वो नहीं दी है। तो इसको भी मेरे को लगता है कि ऐसे ऊपर तरफ ओपन करने वाला दे देना था, बिकॉज इसकी वजह से ना प्रैक्टिकलिटी बहुत हैम्पर हो रही है। अब बात करते हैं इसके बूट स्पेस के बारे में। So if I fold the seats, space ही नहीं है यहाँ पे। स्पेस इसलिए भी नहीं है बिकॉज ये कर्व में है। सो, अगर आप इसे सेंटर में बैग रखते हो ना तो तो आ जाएगा, बट साइड की तरफ ये और स्पेस कम हो जाता है। सो स्पेस यहाँ पे उतना बढ़िया नहीं है, मतलब literally I am telling you the boot space is non existing in this vehicle. और ये वाली जो रो है ना वो भी कुछ बहुत बढ़िया नहीं है, अभी मैं आपको बता दूंगा। बाकी यहाँ पे आपको थोड़ा सा स्पेस मिल जाता है, यहाँ पे भी थोड़ा सा स्पेस है, ग्लास एरिया इज ओके, यहाँ पे आपको लाइट्स मिल जाती हैं, बट लाइट को यहाँ से आप ऑन कर सकते हो। यहाँ पे अगेन स्पीकर ही कर दिए गए हैं, यहाँ पे आपको एक 12 वोल्ट का सॉकेट मिल जाता है। So boot space is non existing according to me. अगर आपको बूट वूट की मतलब सेवन सीटर की भी ज़रूरत है और बूट की भी ज़रूरत है तो फिर मैं कहूँगा रूफ रैक लगा लो, बिकॉज यहाँ पे तो आपका काम नहीं चलने वाला है। वो एक बात आप लोगों को जान लेना चाहिए। So that is one thing. बाकी आप चलते हैं अपन आगे की तरफ। सो यहाँ पे अगेन आपको एड्रीनो एक्स का बैज मिल जाता है, अगेन दैट स्कॉर्पियन स्टिंग। यार साइज के मामले में तो बहुत तगड़ी है ये गाड़ी। यहाँ पे आपको अगेन क्रोम मिलता है। डोर से इसके स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पे आपको ये सॉफ्ट टच मटेरियल्स मिलते हैं। यहाँ पे अगेन दिस सिल्वर फिनिश, यहाँ पे भी सिल्वर फिनिश है। ये आपके पियानो ब्लैक में दिया गया है। Here we have the window controls. Door pockets are decent, not the best I say, decent door pockets हैं। अब सीट के बारे में बात की जाए तो सीट तो यार देखो, इसकी जो अपोल्स्ट्री है ना वो तो बहुत अच्छी है, बहुत प्रीमियम फील होती है। बट द थिंग इज, ये देखो यार तीन हेडरेस्ट ही दे देते, ये क्या अजीब सा दिया है सेंटर में, एकदम ही ऐसा लग रहा है आफ्टर मार्केट काम हुआ है। बाकी यहाँ पे आपको आइसोफिक्स माउंट्स मिल जाते हैं। One problem that I feel with Scorpio and with Mahindra, मतलब XUV 700 के बारे में भी अगर मैं बात करूं, पता नहीं यार क्यों इन लोग स्लाइडिंग नहीं देते हैं सीट में। ये सेकंड रो में एक स्लाइडिंग मैकेनिज्म लगा दो आप, उसकी वजह से लेट्स से अगर मेरी सेकंड रो में छोटे लोग बैठे हुए हैं, मतलब जिनकी हाइट कम है, तो मैं एटलीस्ट थर्ड रो में तो बेटर अकोमोडेट कर पाऊंगा। बट यहाँ पे ना यहाँ पे ही जगह बन पाती ना थर्ड रो में ही बन पाती है। सो because ये स्लाइड नहीं होती है seat, I can not configure the space. ये भी फिक्स है, पीछे वाली भी फिक्स है, तो जितनी स्पेस है उतना ही रखो। बाकी यहाँ पे आपको एसी वेंट्स मिल जाते हैं, यहाँ पे ब्लोअर कंट्रोल्स हैं, टाइप सी का सॉकेट है, आइसोफिक्स माउंट्स मिल जाते हैं। सो ये सब बढ़िया बातें हैं। Also looking at the width of this vehicle, तीन अडल्ट यहाँ पे बैठे आएंगे। अब बात करते हैं इसके थर्ड रो के बारे में। सो ये वाली सीट तो यार बहुत बढ़िया तरीके से फोल्ड हो जाती है, तो उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट द प्रॉब्लम इज ये गाड़ी की हाइट इतनी है ना कि अंदर जाते टाइम आप पहले यहाँ पे पैर रखो, फिर वहाँ पे रखो, फिर जाके आप अंदर जा पाओगे। सो, अंदर जाना is not the easiest. And space के बारे में बात की जाए, स्पेस इज डिसेंट here. तो अब मैं आपको जाके दिखाता हूँ। ये देखो, पहले एक स्टेप वहां रखा, मैं देखो इससे ज़्यादा नहीं जा पाऊंगा बिकॉज स्पेस नहीं है। ये आगे वाली सीट को मैं आगे भी नहीं कर सकता हूँ। सो, टेढ़ा बैठा हुआ हूँ अभी और टेढ़ा ही बैठ पाऊंगा, इससे ज़्यादा मेरे से नहीं हो पाएगा। So space is not that good here. एकदम नीज अप पोजिशन बन रही है, मतलब बिल्कुल भी यहाँ पे मैं कंफर्टेबल नहीं हूँ। सो आप यहाँ पे देख सकते हो यार, स्पेस है उतना बढ़िया नहीं है, हेडरूम भी उतना अच्छा नहीं है। सो, एकदम ऐसी फीलिंग आ रही है यार कि किसी ने ज़बरदस्ती बैठा दिया है मेरे को यहाँ पे। So anyone above five feet can not be comfortable in this row. छोटे बच्चे जो स्ट्रिक्टली स्मॉल किड्स होते हैं ना, उनके लिए ये रो बढ़िया है। बाकी अडल्ट्स के लिए तो मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा, अडल्ट्स के लिए बिल्कुल भी नहीं है ये रो, बिकॉज स्पेस उतना अच्छा नहीं है, एकदम नीज अप पोजीशन बन रही है, जगह नहीं है, क्लॉस्ट्रोफोबिक फीलिंग है, हेडरूम नहीं है। So space is not that good here. बाकी अब मैं आपको सेकंड रो दिखाता हूँ। सो आगे वाली सीट मेरे हाइट के हिसाब से एडजस्टेड है, मेरी हाइट है सिक्स फीट। यहाँ पे तो यार स्पेस के मामले में कोई दिक्कत नहीं है। बाकी under thigh support is not that good. बाकी सीट की कुशनिंग वुशनिंग ये सब बढ़िया है, कंफर्ट के मामले में आपको यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पे आपको ऊपर की तरफ लाइट्स मिल जाती हैं। सो ये सब बढ़िया है। Second row is good, comfort is good. And also जब आप यहाँ पे बैठते हो ना तो आपको एक हाई सिटिंग पोजीशन मिलती है। सो आप इसके ऊपर से भी देख सकते हो, आपको ऐसा नहीं लगेगा कि एकदम आपके मुंह पे है ये। सो आप इसके ऊपर से भी देख सकते हो, तो एक बढ़िया बात है। So second row is good, but third row is not at all good. बाकी आप चलते हैं आगे की तरफ। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको रिक्वेस्ट सेंसर दोनों तरफ मिलते हैं।
अब बात करते हैं यार इसके डोज के बारे में, तो अगेन एकदम हैवी डोज है यार, डोज तो अच्छे हैवी आपको मिलने वाले हैं। बाकी यहाँ पे again silver finish, O R V M controls, window controls, ये सब सॉफ्ट टच है। Door pockets are decent, six way power adjustable driver seat है विथ लंबा सपोर्ट। सो ये लंबा सपोर्ट भी आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो। बाकी यहाँ पे आपको पार्किंग सेंसर्स और हेडलाइट लेवलिंग की बटन मिल जाती है। यहाँ पे पुश बटन स्टार्ट स्टॉप है। अब अंदर दिखाता हूँ आपको। अब वीडियो में आगे बात करने से पहले, जब आपकी कार का इंटीरियर इतना प्रीमियम हो तो उसको मैच करने के लिए आपको चाहिए एक premium fragrance. Today we have Involve Gel Can का सिट्रॉन। सिट्रॉन में आपको लाइम, लेमन, ऑरेंज का एक इन्फ्यूज कॉम्बिनेशन मिलता है जो कि बहुत ही रिफ्रेशिंग है। Also it's spill proof and यहाँ से आप डिफ्यूजन इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हो। इसमें आपको ड्राई फ्रेश टेक्नोलॉजी मिलती है जो कि आपकी पूरी कार को कवर करेगा, may it be Alto, may it be Fortuner. So कभी भी आपको फ्रेग्रेंस के मामले में कोई कमी फील नहीं होगी। सो, अगर आप इसको लेना चाहते हो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। And if you want some other fragrance, आपको इन्वॉल्व में 75 प्लस फ्रेग्रेंसेस मिल जाएंगी। So you have a lot of options and don't forget to use my coupon code fuel injected to get 10% off. So सबसे पहले यार इसके इंटीरियर के बारे में बात करते हैं। प्रीमियम तो दिखता है यार, एक्सपेंसिव भी दिखता है और एक वो प्रीमियम फीलिंग तो आपको यहाँ पे पक्का से आने वाली है, which is a very good thing. इसके स्टेयरिंग से स्टार्ट करते हैं तो आपको लेदर रैप स्टेयरिंग व्हील मिलता है, फ्लैट बॉटम है, यहाँ पे सिल्वर इंसर्ट्स है, न्यू महिंद्रा का लोगो है, यहाँ पे आपके multimedia controls, cruise control, auto headlamps आपको मिल जाते हैं, यहाँ पे आपके वाइपर के कंट्रोल्स हैं। सो ये सब बढ़िया बातें हैं। Steering is tilt adjustable only, इसमें आपको टेलीस्कोपिक फंक्शन नहीं मिलता है, जो कि मेरे को ऐसा लगता है कि यार at least on this top end variant, the L variant, यहाँ पे तो देना चाहिए था। बाकी अब बात करते हैं यार इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के बारे में। सो, आपको एनालॉग डायल्स मिलते हैं for tachometer and speed. Centre में आपको एक एमआईडी मिल जाती है जो कि सेवन इंचेस की है। uh, इसको आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो। सो इसमें आप फ्यूल इकोनॉमी, आपके driving stats, D F level, ये सब चीज़ें देख सकते हो। ऑल्सो अगर मैं इसके मेन मेन्यू में जाऊं तो यहाँ पे आपको ड्राइव इन्फो मिल जाता है, अलर्ट हिस्ट्री मिल जाती है, सेटिंग्स मिल जाते हैं, नेविगेशन मिल जाता है। और उसी के साथ साथ अगर मैं व्हीकल इन्फो पे जाऊँ तो यहाँ पे आपको टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम मिल जाता है, टायर टेम्परेचर मिल जाता है, पावर एंड टॉर्क मिल जाता है। सो टी पी एम एस भी है, तो ये सब बढ़िया बातें हैं। बाकी ये वाला जो मटीरियल है ना, ये सब सॉफ्ट टच है, ये सब हार्ड प्लास्टिक है। As this is the top end variant, यहाँ पे आपको सोनी के स्पीकर्स मिल रहे हैं। ये आपका एट इंचेस का इंफोटेनमेंट सिस्टम है, which is a good system, like ठीक है, टच रिस्पॉन्स इसमें डिसेंट है, क्लैरिटी डिसेंट है, ज़्यादा ग्लेयर नहीं पड़ता है, यूज़ करने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है। इसमें आपको wireless Android Auto and Apple CarPlay मिल जाता है, जो कि एक बढ़िया बात है। और इसमें आपको बहुत सारे ऐप्स ऐप्स भी मिलते हैं यहाँ। सो ये देखो, सो जोमैटो मैटो, ये सब चीज़ें जो अपन ने एक्स वी सात सौ में देखी थी वो आपको यहाँ पे ही मिलती हैं। So yeah it's a good system. और इसमें आपको एलेक्सा भी मिलता है, सो एलेक्सा का भी सपोर्ट है आपके पास।
ये देखो चालू हो गया। सो, <laughs> बोलते साथ वो चालू हो जाता है। तो एलेक्सा एलेक्सा भी है। बाकी यहाँ पे आपको क्विक एक्सेस बटन्स मिल जाती है वॉल्यूम वॉल्यूम के लिए। यहाँ पे अपने पास डुअल जोन क्लाइमेट कंट्रोल है। यहाँ पे आपके पास SOS, camera, auto start stop, यहाँ पे अपने पास traction control, hill descent control. यहाँ पे अगर आप देखें तो आपको एक यूएसबी सॉकेट मिलता है और यहाँ पे भी एक यूएसबी सॉकेट है। यहाँ पे आपको वायरलेस चार्जिंग मिल जाती है, ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों के आपके पास ऑप्शंस हैं। अभी अपने पास ऑटोमेटिक है, इसके बारे में बात करेंगे। यहाँ पे आपको पूरी फोर एक्सप्लोर की सेटिंग्स मिल जाती हैं। सो सबसे पहले फोर हाई, फोर लो, और उसी के साथ साथ यहाँ पे अपने पास ड्राइव मोड्स हैं। तो अगर यहाँ पे अगर आप देखो तो सबसे पहले आपको मिलता है नॉर्मल मोड, फिर आपको मिलता है ग्रास ग्रेवल स्नो, फिर आपको मिलता है mud and rut, and then we have the sand mode. तो ये सारे मोड्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। इसी के साथ साथ मैकेनिकली लॉकिंग डेफ मिल जाता है। और अभी मैं आपको बताता हूँ सारे फीचर्स ऑफ रोड के। सो ऑफ रोडिंग के भी यार आपके पास यहाँ पे बहुत फीचर्स और बहुत केपेबल भी है, तो वो एक बढ़िया बात है। यहाँ पे आपको एक सिंगल कप होल्डर मिलता है, अच्छा बड़ा सा आर्मरेस्ट मिलता है विद सॉफ्ट टच। इसके अंदर आपको डिसेंट स्पेस मिल जाती है। ग्लव बॉक्स आपका इल्यूमिनेटेड है और कूल्ड है, और इसके अंदर भी आपको डिसेंट स्पेस मिलती है। अब कंसिडरिंग द एल वेरिएंट यार यहाँ पे आपको ऑटो डिमिंग देना चाहिए था, बट यहाँ पे आपको मैनुअली डिमिंग आईआरवीएम मिलता है। यहाँ पे आपको टिकट होल्डर मिल जाता है, सनग्लास होल्डर, यहाँ पे आपके पास लाइट्स हैं, एंड यहाँ पे अगेन आपको मिरर एंड लाइट मिल जाती है, तो वो एक बढ़िया बात है। अब इसका सनरूफ मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। So for the first time आपको स्कॉर्पियो में सनरूफ मिलने वाली है, और इसका ओपनिंग एरिया अच्छा है, विड्थ भी इसकी बहुत अच्छी है, मतलब देखो एकदम यहाँ से लेके वहाँ तक है। सो विड्थ भी इसकी बहुत अच्छी है, opening area is really good. So yeah sunroof आपको मिलने वाली है, एंड यहाँ से इसको क्लोज भी कर देते हैं। सेफ्टी के बारे में बात की जाए तो यहाँ पे आपको standard dual airbags, ABS with EBD मिलता है ऑन द बेस ट्रिम। अगर आप बेस से एक ऊपर जाते हो फिर आपको electronic stability program, hill start assist, hill descent control भी मिल जाएगा, तो वो एक बहुत बढ़िया बात है। And then if you go for the top end trims तो फिर आपको यहाँ पे six airbags, driver drowsiness alert, ये चीज़ें और देखने को मिल जाती हैं। सो ये इसके सेफ्टी फीचर। अब एक काम करते हैं, लेट्स ड्राइव इट. सो सबसे पहले मैं आपको इसका हॉर्न सुना देता हूँ। हॉर्न इज डिसेंट. कैमरास तो यार इस गाड़ी के बहुत ही ख़राब लगे मेरे को, मतलब देखो बिल्कुल भी क्लैरिटी वैरिटी कुछ नहीं है, सामने का तो और ख़राब लगा मेरे को। बाकी ठीक है, इसमें आपको अडेप्टिव गाइडलाइंस मिलती है, बट क्लैरिटी के मामले में तो बिल्कुल भी अच्छे कैमरा नहीं है। अब एक काम करते हैं, हल्का सा ऑफ रोडिंग से स्टार्ट कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा ऑफ रोडिंग नहीं है, एकदम हल्की सी है, मतलब इसके लिए तो मेरे को फोर व्हील ड्राइव भी अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है, बट ठीक है क्या कर सकते हैं, अभी न्यू गाड़ी है यार। अभी मैं आपको इनके ओनर से भी मिलवाऊंगा बहुत जल्दी, तो तब अपन और अच्छे से बात करेंगे उनसे, अपन पूछेंगे कि उनको ये गाड़ी में क्या क्या अच्छा लगा, क्या ख़राब लगा।
बाकी ग्राउंड क्लियरेंस तो यार इस गाड़ी का इतना अच्छा है कि most of the time you don't even have to think about anything कि कहाँ से निकलेगी ये गाड़ी, कहाँ से नहीं निकलेगी, बस चलाते जाओ चलाते जाओ और ये गाड़ी मोस्ट एरियाज से निकल जाती है। सो वो मेरे को बहुत बढ़िया लगता है कि यार जहाँ से लेके जाना है वहाँ से लेके जाओ। और अभी मेरे को सिर्फ एक चीज़ का डर लग रहा है कि सनसेट ना हो जाए, <laughs> अदरवाइज़ वीडियो उतना अच्छा नहीं बनेगा। बाकी यार अच्छा टाइम भी यही होता है वीडियो बनाने का, राइट। सो यहाँ से देखो कितने आराम से जा रही है। और द बेस्ट पार्ट इज कि ऑफ रोडिंग में ना ये बहुत ज़्यादा बाउंस आउंस नहीं कर रही है। यूजुअली क्या होता है, जो ऑफ रोड वाली गाड़ियाँ होती है ना पूरी जगह हिलती रहती हैं, बट ये हिल हिल नहीं रही है, कंपोज्ड है, कंफर्टेबल है, तो वो एक बढ़िया बात है। अब सो स्टार्ट करते हैं यार इसके इंजन से। Today we have the most powerful one, 400 N M का इसमें टॉर्क है, डीजल इंजन है ऑटोमेटिक के साथ। सो यार पावर के मामले में तो कोई दिक्कत नहीं है, एकदम स्मूथ इंजन है, एकदम रिफाइंड इंजन है, कोई भी इससे हार्श नोट नहीं है। And the power delivery is smooth. I won't say it's really outright because अगर आप इसको एकदम से फ्लोर करते हो या फिर एकदम से थ्रोटल देते हो ना, it does not give you that instant punch. Linear power देता है। आफ्टर 2000 आरपीएम ये हल्का सा और अग्रेसिव हो जाता है, but then also the power delivery is linear. तो अगर आप इसको पुरानी स्कॉर्पियो से कंपेयर करोगे ना, आपको ऐसा लगेगा कि यार एकदम से वो पंच नहीं आ रहा है, एकदम से वो टॉर्क रश नहीं आ रहा है। दैट इज बिकॉज कि the power delivery has been tuned in a linear way. तो टॉर्क रश यहाँ पे आपको पुरानी स्कॉर्पियो जैसा तो नहीं मिलेगा, बट ठीक है, उतनी दिक्कत नहीं है because it's very comfortable and also because of this linear power delivery. जब आप इस गाड़ी को सिटी में चलाते हो ना, सिटी में चलाने में आपको कोई दिक्कत फील नहीं होती है because you can really control it. बहुत आराम से आप इसको कंट्रोल कर लेते हो, बहुत अच्छे से ये मैनेज हो जाती है क्योंकि एकदम से वो जर्क आपको नहीं लगता है। सो एक बढ़िया बात है। सो इंजन के मामले में यार कोई दिक्कत नहीं है, बहुत स्मूथ इंजन है, बहुत रिफाइंड इंजन है। पेट्रोल भी, ये भी, दोनों इंजन यार बहुत अच्छे हैं। अब बात करते हैं इस गाड़ी के गियर बॉक्स के बारे में। So gear box is good, it's not the fastest style से, एकदम तेज नहीं है, हल्का सा टाइम लेता है, जैसे ये देखो। सो, हल्का सा टाइम लेता है अगर आप एकदम से फ्लोर कर देते हो, but for the most part it's really good. अगर आप नॉर्मली चला रहे हो, बहुत ज़्यादा एकदम फुल थ्रॉटल नहीं दे रहे हो, so for the most part it's good. आराम से शिफ्ट करता है विदाउट एनी प्रॉब्लम, बहुत ज़्यादा आपको जर्क करके नहीं देता है, ज़्यादा आपको शिफ्ट समझ में नहीं आते। So it's a smooth gear box and इसमें आपके पास एक मैनुअल मोड भी है, तो आप उसको भी एंगेज कर सकते हो। अब बात करते हैं इस गाड़ी के स्टेयरिंग के बारे में। So steering is so damn light यार, इतना लाइट स्टेयरिंग है इस गाड़ी का कि जैसे अभी नॉर्मली चल रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, बट जब मैं इस गाड़ी को 80, 90, 100 की स्पीड में लेके जाता हूँ ना, वहाँ पे ये स्टेयरिंग अच्छे से वे अप नहीं होता है, जिसकी वजह से मेरे को वो कॉन्फिडेंस नहीं आता है। So the steering is too damn light यार, मतलब बहुत ही लाइट है, इतना लाइट है कि देखो So it's way too light, जिसकी वजह से यार मेरे को ना जब मैं तेज़ चला रहा हूँ इस गाड़ी को, जब मैं इसको हाईवे पे लेके जा रहा हूँ, 80-90 की स्पीड पे लेके जा रहा हूँ, तो मेरे को वो कॉन्फिडेंस नहीं आता है, वो अश्योरेंस नहीं आता है स्टेयरिंग से। That is one thing I feel. बाकी सिटी के हिसाब से तो बहुत अच्छा है, मनूवरेबिलिटी के हिसाब से बहुत अच्छा है। अगर आप कोई ट्रिकी सिचुएशन में फंसते हो या फिर ऑफ रोड लेके जाते हो तो वहाँ पे स्टेयरिंग को यूज़ करने में आपको बिल्कुल भी दिक्कत फील नहीं होगी, बिकॉज बहुत आराम से आप इसको यूज़ कर लोगे, बहुत आराम से टर्न ऑन कर लोगे। बट हाईवे के हिसाब से it's not that good because feedback इससे उतना बढ़िया नहीं है, बहुत अच्छे से वे अप नहीं होता है। सो वो एक बात है। बाकी ब्रेकिंग के बारे में बात की जाए तो ब्रेक्स तो यार इस गाड़ी के इतने तगड़े हैं, इतने तगड़े हैं, literally I am telling you for the first time and specially on the automatic. एकदम से ना अगर आप फर्स्ट टाइम इस गाड़ी को चला रहे हो तो आप एकदम से डरे आओगे हल्का सा, because braking is way too sharp. Way मतलब बाइट इतनी अग्रेसिव है ना कि एकदम से आप मतलब दो सेकंड तो आपको लगेगा कि यार एकदम से क्या हुआ। सो, थोड़े दिन में आप यूज टू हो जाओगे, but initially the bite is way too aggressive. So यार the brakes are really good, but उससे यूज टू होने में आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा, टाइम लग सकता है। अगर आप ऑटोमेटिक चलाते रहते हो फिर उतना नहीं लगेगा, बट अगर आप मैनुअल से आ रहे हो ना फिर तो थोड़ा टाइम लग जाएगा। बाकी विजिबिलिटी के बारे में बात की जाए so visibility is really good of this vehicle. कहीं पे भी ब्लाइंड स्पॉट नहीं बनते हैं, कहीं भी देखने के मामले में कोई दिक्कत नहीं है। But the problem is the width of this vehicle is way too much, जिसकी वजह से जब आप इस गाड़ी को सिटी में चलाते हो ना, एंड स्पेशली दीज मिरर्स यार, मतलब विथ तो, तो आप देख लो, बट उसके बाद ये मिरर्स भी इतने बड़े बड़े हैं कि इसको एक अलग कंसिडरेशन आपको देना पड़ता है। सो सिटी में चलाने में इट्स नॉट द फ्रेंडलीएस्ट, आपको बहुत संभाल के चलाना पड़ेगा, बिकॉज एकदम से आप कहीं से निकलते हो, आप बोनेट को देखते हो, बोनेट तो बहुत अच्छे से दिखता है इसमें बिकॉज लो डैश है, सो बोनेट वोनेट देखने के मामले में कोई दिक्कत नहीं है, बट फिर एकदम से ना आपको लगता है अच्छा कि मिरर भी है, तो ये मिरर को आपको अलग से <laughs> कंसिडर करना पड़ता है, अलग से देखना पड़ता है, उसका अलग से एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है। सो विजिबिलिटी इज गुड, और सिटी में चलाने में लेकिन थोड़ी सी दिक्कत होगी बिकॉज ये मिरर्स, विथ, ये सब इसको ज़्यादा हेल्प नहीं करता है। अब बात करते हैं इस गाड़ी के एनवीएच लेवल्स के बारे में। NVH levels are really good of this vehicle, मतलब रोड नॉइज नहीं है, विंड नॉइज नहीं है, इंजन नॉइज नहीं है। The only problem is the suspension noise, and considering ये फर्स्ट लॉट की गाड़ी है तो मैं इसको थोड़ा सा अभी लीनियंटली चेक कर रहा हूँ। बाकी कंसिडरिंग ये फर्स्ट लॉट की गाड़ी है तो हो सकता है कि इसमें बस हो, आगे जाके इंप्रूव हो जाए, बट अभी इसमें सस्पेंशन में एक हल्का सा नॉइज है जो कि ऑफ रोडिंग में नहीं आता है। जब आप इस गाड़ी को ऑफ रोड लेके जाओगे ना वहां पे नहीं आता है, जब आप नॉर्मली रोड पे चलते रहते हो ना वहां पे पता नहीं क्यों ये सस्पेंशन का एक नॉइज आता है जो कि थोड़ा सा मेरे को वियर्ड लगता है। जब रोड एकदम प्लेन रहती है, जब एकदम अच्छी रहती है, तब वो नॉइज आता है, तो मेरे को भी समझ में नहीं आता है कि यार क्यों आ रहा है। सो सस्पेंशन से एक हल्का सा वियर्ड नॉइज है जो कि मेरे को लगता है फर्स्ट लॉट की वजह से। बाकी XUV 700 में भी था, तो आई एम नॉट श्योर कि ये महिंद्रा के साथ प्रॉब्लम ही है कि ये फर्स्ट लॉट वाली कहानी है।
एंड अब बात करते हैं इस गाड़ी के सस्पेंशन के बारे में। So suspension has really impress me because apart from that weird noise, जो कि एक वियर्ड नॉइज आता है जो मैं आपको बता रहा था, उसको अगर मैं साइड कर दूं, उसके अलावा यार सस्पेंशन इतना स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है इस गाड़ी को, इतना कंपोज रखता है। जब आप 80, 90, 100 पे लेके जाते हो गाड़ी में बिल्कुल भी आपको बॉडी रोल फील नहीं होता है, बिल्कुल भी अनसेटल वाली फीलिंग नहीं आती है। सो, गाड़ी बहुत स्टेबल रहती है, बहुत कंपोज रहती है, ज़्यादा बॉडी रोल आपको फील नहीं होता है, स्टेबिलिटी फील होती है। सो, उन सब मामलों में यार the suspension is really good. Apart from that weird noise, जो एक वियर्ड नॉइज है वो तो ही मैंने आपको बता दिया है। बाकी यार सस्पेंशन एकदम कंफर्टेबल राइड आपको देने वाला है, एकदम स्टेबल रखने वाला है गाड़ी को। So that all is good. अब बात करते हैं इस गाड़ी के माइलेज के बारे में। सो इसको मैंने एकदम चलाने से पहले रीसेट किया था, तो मैं आपको रियल माइलेज बता देता हूँ। So let's check the fuel info. So जब से मैं इसको चला रहा हूँ अभी तक इसने मेरे को 8.9 किलोमीटर्स पर लीटर का माइलेज दिया है। So 8.9 kilometres per litre, considering it's an automatic and considering कि थोड़ा मैं तेज़ भी चला रहा था, तो इतना माइलेज मेरे को मिला है। बाकी अगर मैं रियल वर्ल्ड के बारे में बात करूं, so in the automatic you can get around 10 in the city and 13-14 on the highway, इतना माइलेज आपको मिल जाएगा। अगर मैं मैनुअल के बारे में बात करूं, डीजल मैनुअल, तो वहां पे सिटी में आपको अराउंड 12 किलोमीटर्स पर लीटर मिल जाएगा, हाईवे पे अराउंड 16-17 किलोमीटर्स पर लीटर मिल जाएगा। So these are the mileage figures that you can get, तो इतना माइलेज आपको मिल सकता है। बाकी पेट्रोल में यार थोड़ा और कम रहता है। पेट्रोल की अगर मैं बात करूं तो पेट्रोल में you can get around 8-9 in the city and on the highway you can get around 14-15। So petrol में थोड़ा और कम हो जाता है बिकॉज पेट्रोल है यार और फिर वो पावरफुल भी है। सो पेट्रोल का इतना माइलेज आपको मिलेगा। बाकी यार सब कुछ मेरे को इस गाड़ी में बढ़िया लगा, ऑफ रोडिंग कैपेबिलिटीज भी बहुत बढ़िया। मतलब अभी तक मैंने जितना भी चेक किया ना, फोर लो लगा के, मोड्स लगा के, तो ये सब मामले में यार इस गाड़ी ने मेरे को बहुत इंप्रेस किया है। सो या इम्प्रेस तो बहुत हुआ हूँ मैं। बाकी अब बात करते हैं वर्डिक्ट के बारे में। सो अब बात करते हैं कि क्या ये सही में स्कॉर्पियो है। मेरे हिसाब से येस, बिकॉज जब आप इस गाड़ी को चलाते हो ना, आपको वो कमांडिंग सिटिंग पोजीशन मिलती है, एक पावरफुल फीलिंग आती है जो कि पुरानी स्कॉर्पियो में भी आती थी। ऑफ रोडिंग में ये गाड़ी बहुत केपेबल है। उसी के साथ साथ जब आप इसको चलाते हो ना, हर कोई आपको ऐसे नीचे नीचे फील होगा, आप इतना ऊंचा बैठते हो। And considering the ground clearance, considering the height of this vehicle, I was really amaze कि कितने बढ़िया तरीके से ये हैंडल हो रही है, कितने बढ़िया तरीके से ये स्टेबल है। बिकॉज यहीं पे अगर मैं थार के बारे में बात करूं, थार में यार आपको एकदम ऐसा लगता था कि आउट ऑफ कंट्रोल है, बट ये आउट ऑफ कंट्रोल फील नहीं होती है आपको, मतलब एक वो कंफर्ट फील होता है। कभी भी जैसे अगर आप हाईवे पे लेके जा रहे हो तो आपको ऐसा फील नहीं होगा कि यार गाड़ी आउट ऑफ कंट्रोल है। ब्रेकिंग बढ़िया है, हैंडलिंग बढ़िया है। The only thing I feel is कि स्टेयरिंग में उतना फील नहीं है, बाकी लाइट है, प्रैक्टिकल स्टेयरिंग है। So engines are good, the things are good, आ, कुछ निगल्स हैं जो कि मेरे को ऐसा लगता है कि फर्स्ट लॉट की प्रॉब्लम है। सो, जैसे ही आगे जाके और आर एन डी होगी इस गाड़ी पे और मतलब थोड़ा सा फीडबैक आएगा तब जाके वो चीज़ें भी सॉल्व हो जाएंगी। जैसे अभी थोड़ा सा सस्पेंशन का नॉइज़ है तो कुछ चीज़ें आगे जाके सॉल्व हो जाएंगी। मैं ये चीज़ को लेके चल रहा हूँ because considering it's the first lot तो ठीक है, थोड़ा सा अपन लीनिएंट हो सकते हैं। बट अगर आगे जाके नहीं होता है फिर दिक्कत है। बट अगर अभी बात की जाए तो थोड़ा लीनिएंट होके अगर मैं आपको बताऊं तो गाड़ी यार बढ़िया है। But the only thing is अगर आपने बुक किया था तो ही मिलेगी, अदरवाइज नहीं मिलने वाली है बिकॉज वेटिंग बहुत खतरनाक है इस गाड़ी पे। And yeah the vehicle is good, the hype according to me is well deserved because गाड़ी यार बहुत अच्छी है। बस कुछ चीज़ें यार, जैसे सेकंड रो में स्लाइडिंग मैकेनिज्म लगा दो ताकि वो ज़्यादा प्रैक्टिकल हो जाए, सस्पेंशन थोड़ा सा बेटर कर दो ताकि आवाज़ ना आए। तो यही कुछ चीज़ें हैं जो कि मेरे को ऐसा लगता है कि आगे जाके महिंद्रा सॉल्व करेगा। बाकी अभी तो यार जितनी गाड़ी देखी बढ़िया थी। सो यार thanks for watching guys, hope you like this video. उसको लाइक कर देना, सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबा देना एंड कमेंट डाउन बिलो आपको वीडियो कैसा लगा। And see you next video, bye.